Newsclick पे आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे मीडिया के ऊपर और ये बात है कि आज की मीडिया जिस जिस तरह से चल रही है, आपको क्या लगता है कि ये मीडिया इस वक्त एकदम जिसको आपने करार दिया है कि Godi Media उस तरह चल रही है या सिर्फ कॉरपोरेट्स की अपनी स्वार्थ से मीडिया को इस दिशा में ले जा रही है?
देखिए, इसमें कई एलिमेंट्स हैं प्रबीर, आपको समझना होगा। कई एलिमेंट्स पर यह काम कर रहा है। एक तो काम करता है डर पर। अब वो डर कई स्तरों पर आता है। एक तो सीधा ताल्लुक संपर्क होता है पार्टी का, यानी कि भारतीय जनता पार्टी का चैनल के संपादक के साथ।
जो रूलिंग पार्टी है इस वक्त,
और इसके अलावा एक दूसरा तरीका है कि कॉरपोरेट्स के जरिए भी दबाव होता है। मसलन एक चैनल से जब दो या तीन पत्रकार निकाले गए थे तो उस दौरान क्या हुआ था कि जब ये तीन पत्रकार वहां पर मौजूद थे तो अचानक जितने भी फ्रेंडली कॉरपोरेट्स थे उन्होंने अपना एडवर्टाइजमेंट देना बंद कर दिया। सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी ने अपने प्रवक्ताओं को भेजना बंद कर दिया। अब आप सोचिए, एक चैनल में अगर सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता नहीं जाएंगे, उनके नेता उन्हें इंटरव्यूज नहीं देंगे, तो आप सोच सकते हो कितना नुकसान उस चैनल को है। तो बहुत ही बारीकी से, बहुत ही अजीबोगरीब ढंग से दबाव डाले जाते हैं। और मैं आपको बता दूं, ये जो कंट्रोल है प्रबीर, वो बहुत ही माइन्यूट माइक्रो लेवल पे है। यानी कि छोटे-छोटे रिपोर्टर्स, बहुत ही जूनियर लेवल पे एंकर्स प्रबीर, वो तक जो ट्वीट करते हैं, भूल जाइए ऑन एयर क्या कहते हैं, ऑन एयर कहने की किसी की हिम्मत नहीं है। इस, इस पूरे प्रकरण में पुलवामा के दौरान किसी ने भी तीन सवाल नहीं उठाए जो हम लगातार न्यूज़ क्लिक में उठाते रहे हैं। सबसे पहला सवाल कि वो साढ़े तीन सौ किलोग्राम विस्फोटक लेके कोई कैसे पहुंच गया वहां। दूसरा, Amit Shah और माननीय प्रधानमंत्री जी क्यों बेशर्मी से इस मुद्दे पर सियासत कर रहे थे?
मिलिट्री इश्यूज पे हमारे जो लोग शहीद हुए थे उनके ऊपर क्यों राजनीति कर रहे थे?
एग्जैक्टली, बिल्कुल ये बुनियादी सवाल थे। और प्रबीर, मैं आपको बताना चाहूंगा, चूंकि मैं जमीन में घूम रहा हूं, इस मास प्रोपेगेंडा का असर जनता पर पड़ रहा है, जो अपने आप में बहुत चिंताजनक है। भारतीय जनता पार्टी इस बात को जानती है कि इस मास प्रोपेगेंडा का क्या असर पड़ रहा है, वो जमीन पर आपको दिखाई दे रहा है। और मैं समझ नहीं पा रहा हूं हम इस तरह की जनता इस देश में बनाकर क्या कर रहे हैं, मीडिया क्या कर रही है, यह अपने आप में बहुत चिंताजनक बात है।
उर्मिलेश, आप बहुत दिन मीडिया में रहे हैं, पत्रकारिता की है। आपको ये सवाल करना चाहूँगा कि पहले मुसोलिनी रेडियो, इसके बाद जर्मनी और फिल्म, जो आपको याद होगा कि न्यूरमबर्ग के इसका जो जिस तरह से फिल्म किया गया था, जिस तरह से उसका प्रचार किया गया था, आज क्या लगता है टेलीविज़न ख़ास तौर से हिंदुस्तान में पूरी तरह से इस तरह से कैंपेन, जिसको कहते हैं मास कैंपेन, सिर्फ एक मकसद से कि एक पार्टी की राजनीति लोगों पर थोपा जाए, ये चल रहा है।
जो आप टेलीविज़न चैनल पूछ रहे हैं, News चैनल, तो News चैनल के बारे में मेरी जो राय है कि ठीक है, पहले की सरकारें जो थीं उनके समय भी वो बहुत शानदार नहीं था, बहुत अच्छा नहीं था, सरकारों का साथ देता था, कारपोरेट का साथ देता था, लेकिन इस वक्त अगर 2014 के बाद से देखें तो वो सिर्फ एक दल और एक नेता का प्रचारक बन गए हैं।
और जंग का भी प्रचारक, जंग का भी प्रचारक, जंग का भी प्रचारक,
प्रचारक, मैं एक शब्द जो है, हैं? जी, जंग के तो प्रचारक है ही हैं। और आप देखिए, आप आपने जंग का नाम सही लिया आ, कि कई बार तो ऐसा लगता है कि जो News चैनल के News Room हैं, खासकर स्टूडियो जो उनके हैं, वो आ, वो ऐसा लगता है कि रणभूमि बना दिए गए हैं। वहाँ पर वर्दियाँ पहनकर लोग आते हैं, जैसे ब्रिगेडियर आ गए साहब, हाँ, टैंक का वो बना देते हैं, डंडा ले लेते हैं, जैसे लगता है थानेदार साहब आ गए।
टैंक के ऊपर।
तो खैर ये बात है, लेकिन असल बात पर हम आते हैं कि ये सबसे दुर्भाग्यपूर्ण है कि किसी डेमोक्रेसी में उसके जो News चैनल हैं वो किसी एक नेता के प्रचारक बन जाएं। आप बताइए, पार्टी के कार्यकर्ता, संघ के कार्यकर्ता या उनकी ट्रेड यूनियनों के कार्यकर्ता जितना काम कर रहे हैं उससे ज़बरदस्त ढंग से, उससे बहुत ज़्यादा काम टेलीविज़न चैनल कर रहे हैं। यानी झूठ का सबसे बड़ा प्रचारक टेलीविज़न आज हो गया है। ये दुर्भाग्यपूर्ण है। और ये क्यों हुआ है, मैं बहुत संक्षेप में कंक्लूड अगर करूं कि जैसे जैसे हमारी डेमोक्रेसी डिजनरेट हुई है, जैसे जैसे हमारी डेमोक्रेसी का चरित्र और ख़राब हुआ है, वैसे वैसे हमारा मीडिया ख़राब हुआ है। देखिए, दुनिया के बेहतरीन जो आ, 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 मीडिया माना जाता है कि उन देशों में है जो आ, एक तरह से आप उसको जो भी डेमोक्रेसी कह लीजिए, पूंजीवादी लोकतंत्र कह लीजिए या डेमोक्रेसी के दूसरे और जो रूप हैं वो ले लीजिए, लेकिन कमोबेश कमोबेश जो फ्रीडम इंडेक्स है उसमें यूरोप के देश आगे रहते हैं। अभी अपने देश में जब आ, आ, मोदी जी ने टेक ओवर किया था तो जो ग्राफ था हमारा डेमोक्रेसी का, उससे I think 27 या इस तरह का कुछ था, और जी और और ज़्यादा ख़राब स्थिति हो गई है।
अंक नीचे आ गए।
बयालीसवां अभी है शायद, फोर्टी टू है डेमोक्रेसी के ग्राफ में हम। और मीडिया में जो जो उसकी फ्रीडम का इंडेक्स है वो उसमें हम 180 मुल्कों में 138वें पोजीशन पर हैं, एक सौ अड़तीसवां। I mean आपके अगल बगल पड़ोसी मुल्क भी आपसे बेहतर स्थिति में है।
आश्चर्य बात तो यह है कि आप इतने नीचे आ कैसे गए। पर भाषा, आपसे मेरा सवाल ये था कि आपने, आप जानते हैं कि हमने दस साल पहले न्यूज़ क्लिक शुरू इस बात से की थी कि अलग अलग वॉइसेस आनी चाहिए मीडिया में। आज को क्या लगता है कि ये पहले हम सोच रहे थे कि छोटे पैमाने पे अलग अलग बातें कहें, जिसको ऑल्टरनेट मीडिया हम नाम दे रहे थे उस वक्त, और या ज़्यादा लोग उसको ऑल्टरनेट मीडिया कहते हैं, तो आज हमको ये सवाल उठाना चाहिए कि Independent Media आज़ाद मीडिया वर्सेस कॉरपोरेट मीडिया, ये एक्चुअली मीडिया का संघर्ष आज यहाँ पर है कि कॉरपोरेट मीडिया जिस तरह से झुका हुआ है शक्ति के सामने, और वो शक्ति जो सत्तारूढ़ दल है उसकी शक्ति, पैसे की शक्ति, और जो इस वक्त आज़ाद मीडिया जो कह सकते हैं जो इस तरह से लिंक्स नहीं है, तो आज़ाद मीडिया का भूमिका आज इसको ऑल्टरनेट मीडिया के रूप में नहीं देखा जाना चाहिए, पर इसको एक अलग क्या कहते हैं रूप में देखनी चाहिए, क्योंकि मीडिया के ये हाल अगर है तो इंडिपेंडेंट के मीडिया के अलग और कहीं आप इस चीज़ को संघर्ष के खिलाफ नहीं कर सकते।
कोई पुरसा हाल कहीं और नहीं। और मुझे लगता है कि न्यूज़ क्लिक की जो 10 साल की यात्रा है, ये अपने आप में ये बताने के लिए काफ़ी है कि जब जिस प्लेटफॉर्म को शुरू किस मकसद से किया गया और आज उसकी पहुंच या उसकी जो रीच है, उसमें जो आवाज़ें हैं वो किस तरह से व्यापक समाज में जा रही हैं, व्यापक सवालों को एड्रेस कर रही हैं। तो एक ये जो अपने आप में न्यूज़ क्लिक की ग्रोथ है, न्यूज़ क्लिक सरीखे तमाम ऐसे न्यूज़ प्लेटफॉर्म्स की ग्रोथ है, यह बता रहा है कि जो जमहूरियत पे, डेमोक्रेसी पे जो खतरा है, उससे मीडिया में जो लड़ने वाले लोग हैं उन्होंने हार नहीं मानी है और उन्होंने रास्ता खोजा है। और ये रास्ता खोजना ही बहुत तसल्ली बख्श, बहुत सुकून देने वाली चीज़ है। और मैं यहाँ एक बात ये भी कहना चाहूँगी कि जो प्रोपेगेंडा MainstreamMedia कर रहा है, मुझे लगता है एज it is जैसा वो चाह रहे हैं वैसा नहीं जा रहा है। लोगों के बीच जहाँ जहाँ मैं अभी होकर आई हूँ, चाहे वो गुजरात हो, उड़ीसा हो, यूपी हो, बाकी जगहों पे लोग सवाल कर रहे हैं। और यंग जेंट्री में गुजरात जैसी जगह पे बहुत मज़ेदार कैमरे के ऊपर उसने साहस किया। उसने कहा कि मोदी की पुरानी आदत है, जब वो हारने लग जाते हैं तो कोई ना कोई अटैक करा देते हैं, हो सकता है कुछ और अटैक हो जाए। यह व्यक्ति अहमदाबाद में अगर वह बोल रहा है कैमरे पर ऑन रिकॉर्ड, कैमरा बंद होने के बाद तो कई और किस्से सामने आ रहे हैं। तो इसका मतलब यह है कि जैसा वो चाह रहे थे, जैसा राम मंदिर के मसले पे हमने देखा कि राम मंदिर पे उन्होंने कोशिश की थी कि विकसित करेंगे, हिंदू मुसलमान करेंगे, फिर पुलवामा पे करेंगे, हुआ है, लोगों तक पहुंचा है। लेकिन अगर आप यूपी जाइए तो यूपी का जो किसान है वो चाहता है कि उसका जो गुस्सा है उसको रिप्रेजेंट हो। अगर उसको प्लेटफॉर्म न्यूज़ क्लिक पे मिल रहा है, अगर उसे प्लेटफॉर्म कहीं और मिल रहा है, तो वो उसकी रीच हो रही है। तो आज के दौर में इसे सिर्फ अल्टरनेटिव मीडिया या एक छोटा प्लेटफॉर्म कहने के, क्योंकि हम तमाम माध्यमों से पहुंच रहे हैं। अगर व्हाट्सएप पे उनके पास पहुंच रहा है कि 350 लोग मारे गए, आप पूछिए तो जैसे अभी उर्मिलेश जी ने कहा कि वहाँ बोलेंगे कि मीडिया ने बताया, बहुत सी जगह लोगों को बोलेंगे कि व्हाट्सएप पे खबर आई थी। उसी तरह से ये वाली जो खबरें हैं, जो ये वाले प्लेटफॉर्म्स हैं, जिसे एक Independent Media के तौर पर, और एक बहुत बड़ा सेक्शन है, मुझे लगता है ऐसा नहीं है कि ये एक छोटा सेक्शन है, इसकी रीच भी बहुत है। वर्नाकुलर मीडियाज डिफरेंट अलग अलग भाषाओं में, जिस राज्य में जाइए आपको इस तरह के प्लेटफॉर्म्स मिलेंगे। क्योंकि अब एक बात लोगों के दिमाग में, मीडिया में भी जो लोग तड़प रहे हैं अंदर बाहर आने के लिए, और जहां उनको मौका मिल रहा है वो तमाम इस तरह के प्रयोगों में सामने आ रहे हैं, वो एक जोखिम उठा के अपनी बात कहने में आ रहे हैं। तो इसका मुझे लगता है कि ये एक बहुत क्रिटिकल जंक्चर सिर्फ इंडियन पॉलिटिक्स के लिए ही नहीं है या इंडियन डेमोक्रेसी के लिए नहीं है, उससे जुड़ा हुआ जो मीडिया है उसकी जो साख है, उसकी साख आज के तारीख में जनता समझ रही है कि हाँ इस पे तो यही आएगा, अर्णब है तो अर्णब यही बोलेंगे, बाकी चैनल है वो यही बोलेगा। अखबार, अखबार को लेकर भी जो छोटी दुकानों पर डिस्कशन होता है, अगर हम उसको समझें तो बड़ा मज़ेदार है। उससे एक आप छद्म राष्ट्रवाद पैदा करते हैं, कुछ समय के लिए नफ़रत पैदा करते हैं, लेकिन फाइनली तो आपको रोटी चाहिए, आपको नौकरी चाहिए। अगर उसका पॉलिटिकल ट्रांसलेशन उस तरह से होता इन मुद्दों का, इन गुस्सों का, इस गुस्से का, तो जो ये Independent Media के डिफरेंट चैनल्स हैं, डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स हैं, उनकी मुझे लगता है कि पूछ और पहुंच ज़्यादा बढ़ेगी। और आज भी साख जो बनी हुई है, आप भी आप जाइए ज़मीन पर तो लोगों को तब भी ये उम्मीद होती है कि अगर आप एक मीडिया की तरफ से हैं तो दो गाली भी आपको देंगे, लेकिन फिर भी उनको लगेगा कि गुस्सा कहने के लिए तो हमें ये एक विकल्प यही है। तो ये एक जो भरोसा है, मुझे लगता है इस समय हमें इस भरोसे को जिंदा रखना बहुत ज़रूरी है और वो ये मीडिया ही रख सकता है।
आपको ये कहना पूछना था कि जहर इस वक्त दो तरह से फैल रही है। एक तो है कि कॉम्युनल जहर एक वो फैलाई जा रही है और इस कम्युनल जहर को पाकिस्तान और उग्र राष्ट्रवाद से जुड़ा जा रहा है। और ये जहर अगर आप देखें तो टेलीविज़न सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव चैनल है इसको पहुंचाने के लिए। मैं किसी एक चैनल की बात नहीं कह रहा हूं, बट इन जनरल। और अखबार भी इसके साथ जुड़ा हुआ है, ख़ास तौर से जो रीजनल अखबारें हैं वो बल्कि ज़्यादा इससे जुड़े हुए लगता है। तो आपको क्या लगता है कि इस वक्त इसके खिलाफ जिसको हम Independent Media करें उसकी मैसेजिंग क्या होनी चाहिए? क्योंकि उग्र राष्ट्रवाद का खिलाफ मैसेज क्या है, लोगों को सोचने के लिए मजबूर करे उसका मैसेज क्या है? क्या हिंसा इस तरह से उग्र राष्ट्रवाद के जगह पे हम क्या कर सकते हैं जाकि आप क्या क्या कहते हैं रिलीजियस सिंबल्स को अपनाते हैं ताकि जनता इस वक्त शिव की तरह विष को लेके नीलकंठ बन सकता है।
बिल्कुल, मुझे लगता है कि हमारा कर्तव्य यहाँ पर यह हो जाता है कि हम आम जनता को ये बताएं कि इस तरह के उग्र राष्ट्रवाद, इस तरह से जहर का उन पर क्या असर करने पड़ने वाला है, उनके परिवार के सुख पर क्या असर पड़ने वाला है, उनकी रोजी रोटी पर क्या असर करने वाला है। क्योंकि अगर एक समाज में अराजकता है तो उस समाज में कौन इन्वेस्ट करना चाहेगा? मोदी जी दुनिया भर घूमते रहते हैं, इस बात पर <clears throat> डेटा है सामने कि किस तरह का फॉरेन इन्वेस्टमेंट आया है। तो जनता को वो संदेश दिए जाने की जरूरत है और जनता को यह भी बताने की जरूरत है कि देखिए, बाकायदा एक पूरी साजिश चली आ रही है।
हुआ क्या था, मैं आपको दो घटनाओं का जिक्र करना चाहूंगा, एक तो कासगंज, दूसरा बुलंदशहर। प्रबीर, इन दोनों घटनाओं के जरिए, मीडिया के जरिए बहुत बड़े पैमाने पर अराजकता, ध्रुवीकरण पैदा करने की कोशिश थी। मैं आपको एक चीज बताता हूं, कासगंज में एक बहुत बड़े News चैनल ने एक झूठ चलाया कि साहब जो तमाम मुसलमान हैं वो झंडे का विरोध कर रहे थे, जो अपने आप में बहुत बड़ा झूठ था, क्योंकि वो भी झंडा ही फहरा रहे थे। अब आप सोचिए किस तरह की मैसेजिंग जा रही है पूरे देश में। मैसेजिंग क्या जा रही है कि मुसलमान देशद्रोही है, वो झंडा का विरोध कर रहा है, इससे ध्रुवीकरण पैदा होता है। अब मुझे याद है जब मैंने इसका विरोध किया था और उस वक्त मैं जिस चैनल में था वो चैनल सही तस्वीर पेश कर रहा था, तो जब मैंने उसका विरोध किया था और फेसबुक पर आकर उसके खिलाफ आवाज बुलंद की थी, जिसका परिणाम यह हुआ कि उस News चैनल को अपनी रिपोर्टिंग बदलनी पड़ी। मगर उसका खमियाजा क्या हुआ? क्योंकि मुझे बताया जाता है कि एक अदृश्य हाथ, एक अदृश्य संदेश गया मैनेजमेंट को, और उसके बाद मुझे शो कॉज नोटिस जारी किया गया कि आपने ये आर्टिकल क्यों लिखा, आपने ये वीडियो ब्लॉग क्यों किया। अब मैंने उनसे कहा कि साहब मेरा जो वीडियो ब्लॉग है, it is based on the facts that was presented, that was being telecast on our own news channel. फिर भी मुझी से शो कॉज नोटिस माना गया, और जो व्यक्ति दंगा फैला रहा था वो आज भी उसी चैनल में बना हुआ है। बुलंदशहर में भी क्या था, अगर आप उस पूरे साजिश पर निगाह डालें तो उसके जरिए भी वही प्लान था। ये तो क्योंकि सुबोध कुमार सिंह मारे गए, इसके चलते इनका प्लान बिगड़ गया। देखिए, अब मैं, मैं अभी कुछ देर पहले जब कार्यक्रम शुरू करने से पहले मैंने आपको एक स्क्रीनशॉट दिखाया था। एक News चैनल इस वक्त एज we speak, जबकि कोड ऑफ कॉन्डक्ट है, वो जानते हैं क्या सम्मेलन कर रहा है प्रबीर? राम रक्षा और राष्ट्रवाद। इस वक्त जब कोड ऑफ कॉन्डक्ट है, जब माहौल जो है नाजुक है, आप एक सम्मेलन कर रहे हैं अपने चैनल पर, एक नेशनल चैनल पर, राम रक्षा और राष्ट्रवाद। क्या एक News चैनल को ऐसा करना चाहिए? आप कह सकते हो साहब मेरी विचारों की अभिव्यक्ति है, मगर आप किसके पक्ष में वो कर रहे हैं?
तो साफ है कि
तो ये स्पष्ट है। और और मैं एक चीज मैं बोलना चाहूंगा, मैं थोड़ा सा इत्तेफाक नहीं रखूंगा जो अभी कहा है उर्मिलेश जी ने कि Congress के टाइम भी होता था। मैं एक आप छोटी सी मिसाल दूंगा, फिर मैं अपनी तर्क को यहां बंद करूंगा कि Congress के टाइम पर भी दबाव होता था, होता था, मगर हमें दो तीन चीजों पर गौर करना पड़ेगा। कम से कम Congress के टाइम पर एक अन्ना आंदोलन जैसा एक, एक आंदोलन तो खड़ा हुआ। क्या आज आप उम्मीद कर सकते हैं, या निर्भया जैसा एक आंदोलन तो था, क्या आप उम्मीद कर सकते हो आज मोदी सरकार में ऐसा कोई आंदोलन हो? मैं आपको एक और अंत में एग्जाम्पल देता हूं। सलमान खुर्शीद के एनजीओ के खिलाफ उस वक्त मैं AAJ TAK में होता था, हमने एक स्टिंग ऑपरेशन किया था। मैंने और दीपक शर्मा ने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में खड़े होकर उनकी बखिया उधेड़ दी थी। हमारी नौकरी बनी रही और मैं काम करता रहा। मैंने खड़े होकर उंगली दिखा दिखा के उन्हें सवाल किया था।
और मुझे तो वो सवाल पूछने का हक भी नहीं है आज की तारीख में। आज की तारीख में कोई News चैनल मुझे छूना तक नहीं चाहता है। मुझे बहुत खुशी है क्योंकि मेरे पास Newsclick है, ठीक है। तो एक तरह से कहा जा सकता है कि कम से कम वहां एक ढोंग तो था डेमोक्रेसी का, यहां तो it's blatant, brazen.
तो एक उर्मिलेश, जो बात इसके नहीं, मैं इसके पहले आपको एक मिसाल दे दूं कि हमारे जब Congress की बात हम करते हैं तो हम पचहत्तर के भी याद करते हैं, जबकि करीब 19 महीना News ब्लैकआउट थे, अखबारों में ब्लैंक एडिटोरियल्स आते थे, उसकी भी याद हम कर रहे हैं।
हाँ, मैं <clears throat> मैं ये कह रहा हूँ। <clears throat>
और उस वक्त मैं, आप जानते हैं कि एक साल मैं इमरजेंसी में मिसेस गांधी के गेस्ट था तिहार और आगरा में, तो इसीलिए हम लोगों को, क्योंकि बाल और दाढ़ी सफ़ेद हो गए तब उसकी भी याद करते हैं।
उस पर थोड़ा सफ़ेद पहले हुए हैं,
<laughs> बट ये बात तो सही है।
लेकिन मैं एक बिग पिक्चर जो जो वो उस पर हम नहीं जा रहे हैं, जो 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 क्यों भारत का मीडिया ऐसा है, इसका इसकी जो बड़ी तस्वीर है वो क्या है।
हाँ
देखिए, अपने देश के मीडिया की स्थिति इसलिए नहीं केवल ख़राब है कि हम कारपोरेट मीडिया हैं, सिर्फ यही कारण नहीं है। बहुत सारे लोग कह देते हैं हमारे पत्रकारी, हम तो कारपोरेट मीडिया हो गए हैं इसलिए गड़बड़ है। कारपोरेट मीडिया तो बहुत देशों का है, आप पूरे यूरोप में देख लीजिए, कुछ एक एग्जाम्पल हैं, कुछ एक एक्सेप्शंस हैं जो कारपोरेट नहीं कंट्रोल है। अमेरिका मीडिया पूरा कारपोरेट कंट्रोल है, जितना खासकर बड़ा मीडिया है, लेकिन फिर भी वो बेहतरीन कई बार काम करते हैं। और ज़्यादातर वक्त देखा जाए तो अभी डोनाल्ड ट्रंप के इस रिजीम में देखिए तो डोनाल्ड ट्रंप की डोमेस्टिक जो पॉलिसीज हैं उन पर और जो उनकी फॉरेन पॉलिसीज हैं उन पर, सब पर वो बेहतरीन रेजिस्टेंस बिल्ड कर रहे हैं। और उनकी कोशिश है कि हम एक अल्टरनेटिव व्यू भी आने दें जो अपोजिशन का है।
नहीं, ये, ये बात आपकी सही है। एक एक मिनट आपको इंटरप्ट ही कर रहा हूँ कि जब जंग की बात आती है, चाहे इराक हो चाहे वेनेजुएला है, तब आप देख सकते हैं सभी कॉरपोरेट मीडिया के रुख बदल जाती है, चाहे बुश हो चाहे ओबामा हो या चाहे ट्रंप हो।
लेकिन हाँ या
अंदरूनी बातें एक जगह पे, पर जब एक्सटर्नल लार्ज पिक्चर आता है और इस वक्त पाकिस्तान का पिक्चर दिया जाता है, तब जो है पलटी, ये उनकी तथाकथित इंडिपेंडेंट जो कॉरपोरेट Independent मीडिया वो भी करते।
हाँ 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 तो उस पर नहीं नहीं मैं मैं उनकी मैं उनकी स्वतंत्रता और उनकी महानता को नहीं वो कर रहा हूँ कि वो बड़े महान हैं, बड़े दिव्य हैं। वो तमाम खामियों के बावजूद वो अपने देश के कारपोरेट मीडिया और उनके कारपोरेट मीडिया के नेचर में एक बड़ा फ़र्क है कि वो कम से कम रजिस्ट कर रहे हैं, हम तो सरेंडर किए हुए हैं और जब भी मौका आता है हम सरेंडर करते हैं।
अच्छा, यही नहीं,
आप देखिए इमरजेंसी का ज़माना आपने याद किया, लेकिन दोनों के कारपोरेट मीडिया में एक बड़ा फ़र्क क्यों दिखता है? क्योंकि मुझे लगता है कि अपने देश के कारपोरेट में डाइवर्सिटी नहीं है, उनके अलग अलग डाइवर्स व्यू नहीं है। वहाँ कम से कम कारपोरेट में भी डाइवर्सिटी है और वो रिफ्लेक्ट होती है समाज में, जो एक डाइवर्सिटी है वो भी रिफ्लेक्ट होती है। अपने देश के न तो कारपोरेट में डाइवर्सिटी है न मीडिया के News Room में डाइवर्सिटी है। इसमें बेसिक बात है कि देखिए आज जो इंडियन मीडिया है, इंडियन मीडिया में जो उसका पूरा रेवेन्यू का ढांचा अगर आप देख लीजिए 95 परसेंट करीब करीब हम विज्ञापन आधारित मीडिया हैं, बल्कि उससे भी ज़्यादा। और इसमें हुआ यह है हाल के दिनों में कि अनेक इलाकों में जैसे जैसे हमारी इंडस्ट्रियल ग्रोथ प्रभावित हुई है, खासकर नोटबंदी के बाद आप देखिए मझोले जो उद्योग हैं उनका बुरा हाल है। तो रीजनल जो न्यूज़पेपर्स को, छोटे मझोले जो अखबार हैं, क्षेत्रीय जो बेहतर काम करते थे, उनकी पूरी इकॉनमी कोलैप्स कर रही है। और ये नोटबंदी के बाद ज़्यादा, इसके पहले भी जिस तरह से कंसल्टेशन मीडिया में हो रहा था उसका प्रभाव पड़ा कि जो क्षेत्रीय हमारे अखबार हैं, जो जिनका रोल बेहतर था, उनको ख़त्म किया गया और उनको पूरी तरह राज्य सरकारों पर आधारित कर दिया गया। उत्तर प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश, सारे के सारे।
राज्य सरकार के जो आप कह रहे हैं एडवर्टीजमेंट जो है,
जी हाँ, तो अब ये जो राज्य सरकारों पर जब प्रभावित आपने कर दिया तो वो मुख्यमंत्री के एक तरह से लगा कि पूरा का पूरा मीडिया जो वहाँ सच बोलने की कोशिश करता था और और दम उसके पास था कि वो सच बोले, क्योंकि उसको तरह तरह से उसको विज्ञापन आते थे बहुत सारी जगहों से, वो धीरे धीरे ठप पड़ गए, ठप पड़ गए तो सरकार के वो गुलाम बन गए। तो एक तो ये मेजर वजह है। और दूसरी वजह जो मैं बताऊं कि जो डाइवर्सिटी का अभाव News Room में है वो भी मीडिया में बहुत बुरी तरह रिफ्लेक्ट हो रहा है, खासकर MainstreamMedia में। उत्तर भारत में देखिए जो सामाजिक आधार आज आरएसएस और BJP का बढ़ा है, वही सामाजिक आधार से जुड़े लोग मीडिया को कंट्रोल करते हैं और वो दलित, माइनॉरिटीज, ये ट्राइबल्स, ओबीसी, किसी भी किसी के भी जो जरूरी कंसर्न्स हैं और जो कंसिडरेशंस हैं उस पर बिल्कुल नहीं रिफ्लेक्ट करते।
News Room में News Room में तो ये News Room का आप जो कह रहे थे कि विविधता नहीं है। भाषा, मैं दूसरे पक्ष पे आना चाहता हूँ कि एक ज़माने में News Room में जर्नलिस्ट जो थे वो यूनियनाइज थे, और ये भी था कि उस वक्त क्योंकि प्रिंट का ज़माना था, वहाँ पर कर्मचारी हुआ करते थे, वो भी यूनियनाइज थे। और आज मीडिया में देखें तो कोई यूनियंस है ही नहीं। इसीलिए जब किसी खास व्यक्ति पर आक्रमण होता है, अटैक होता है, नौकरी जाती है, तो बोलने के लिए नहीं कोई खड़ा हो सकता, क्योंकि सब जो है आ, क्या कहते हैं, डेली वेज पे है, ये दिहाड़ी मजदूर दिहाड़ी मजदूर है।
सब दिहाड़ी मजदूर है, सब दिहाड़ी मजदूर है, हाँ, सब दिहाड़ी मजदूर।
तो ये क्या लगता है कि हमारे यहाँ पर एक बहुत बड़ा बदलाव जो उर्मिलेश कह रहे थे, ये भी हुआ है कि यूनियंस ख़त्म करीब हो गया है जर्नलिज्म में।
और उसके मुझे लगता है कि हो नहीं गया है ये जो पूरा मीडिया का नेचर चेंज हुआ, मीडिया की जो पूरी प्रकृति चेंज हुई, चाहे वो अखबार हो चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, और वो बहुत सोची समझी लंबी दूरगामी योजना के तहत हुआ है। चाहे वो ओनरशिप का जो नेक्सस है, इस समय अगर आप ओनरशिप का नेक्सस उठा के देखिए तो आपको बहुत ही दिखाई देगा कि हर तीसरा या पांचवा पत्रकार जो है अंबानी का पत्रकार है। अगर ओनरशिप के लिहाज से आप देखिए, अगर आप विचारधारा के लिहाज से देखिए तो वो ऊपर से लेकर नीचे तक जो घुसपैठ हुई है वो आ, सिर्फ चार साल में नहीं हुई है, उसकी प्रक्रिया लंबी है। और दूसरा जो कामकाज के तौर तरीके हैं, जो कामकाज का माहौल है, उसमें आप एक पत्रकार के तौर पे महसूस करने के बजाय आपका चीज़ प्रोडक्ट हो गया, जो टाइम्स ऑफ इंडिया ने शुरू किया कि now you are working for a product. So जो प्रोडक्ट का प्रोडक्शन करने वाले लोग हैं वो पत्रकार की जगह वो तो एम्प्लॉयर्स हो गए। आप पत्रकार वाले नोशन सारे हटा देते हैं। आप एडवर्टोरियल उस समय शुरू होता था, आज सारे के सारे पतंजलि स्पॉन्सर्ड News हैं। तो जब आप पतंजलि स्पॉन्सर्ड News देते हैं तब आप कहाँ से पतंजलि को क्वेश्चन करेंगे? और पतंजलि अगर मोदी के साथ खड़ा हुआ है तो आप मोदी को सवाल ही नहीं उठता। अभी योगी ने जो कल वहाँ पे बोला जिस तरह से कि ठोक देने वाली बिरयानी वाली बात, सारी चीज़ें बोली, वो सबको पता है कि बिरयानी नहीं खिलाई गई, ये चीज़ सामने आ गई। लेकिन सारा का सारा मीडिया एक सवाल, एक एडिटोरियल अगर आज आप आज की तारीख में देखिए कि कहीं से भी उसको क्वेश्चन करते हुए कोई संपादकीय था, कहीं कोई डिस्कशन था, नहीं था, क्योंकि वो संभव नहीं है। वो बिजनेस लिंक्स जो हैं, जब हम अमेरिका की बात कर रहे हैं या बाकी जगह की बात कर रहे हैं, यहाँ पे जो बिजनेस लिंक्स और जो जर्नलिस्टिक लिंक्स हैं या जो मीडिया हाउसेस के लिंक्स हैं, जर्नलिस्टिक लिंक्स नहीं, जो आ, मीडिया के लिंक्स हैं, वो तो बिल्कुल ही नेक्सस है जो ऑपरेट कर रहा है, जहाँ पे एजेंडा सेट हो जाता है। एएनआई के संदर्भ में जो खबरें आ रही हैं अभी, जो जिससे पता चलता है, जो लोग News Room में काम करते हैं कि सुबह आ जाता है एएनआई का फीड, आप दिन भर उस पर प्ले करते हैं, और वो जो प्ले करते हैं वो मासूमियत में प्ले नहीं करते हैं, वो आपका पॉलिटिकल एजेंडा है और वहां से उसका उसका एक मिशन है।
उसका भी निर्देश है।
वो मिशन मीडिया जो है, मिशन मीडिया में जो भारत का राइट विंग है, भारत का जो क्रोनी कैपिटलिस्ट है, वो बहुत सक्सीड किया, क्योंकि अल्टरनेटिव वॉइसेस या जिन लोगों को इंटरवीन करना था, जो कर सकते थे, उन्होंने बिल्कुल नहीं किया। जो सेकुलर मीडिया के पक्ष में इंटरवेंशन होना चाहिए था, जो इन्वेस्टमेंट होना चाहिए था बड़े पैमाने पे।
भाषा वैसे वैसे News Channels के ब्यूरो चीफ, News Channels का एक ब्यूरो चीफ भी है बताया जाता है, और ये जो खिताब अरुण जेटली जी को दिया जाता है कि बाकायदा उनकी तरफ से, आप जानते हैं कि एक News स्ट्रक्चर में ब्यूरो चीफ का क्या मुकाम होता है, और News Channels के भी एक ब्यूरो चीफ हैं माननीय अरुण जेटली।
मैं संक्षिप्त में दो सेंटेंस में तीनों का एक जवाब चाहता हूं कि what is the way forward, आगे का रास्ता क्या है जर्नलिस्ट के लिए और मीडिया के लिए। और सिर्फ Independent Media का रोल नहीं है, Independent Media सिर्फ यही कह सकता है कॉन्स्पिरेसी ऑफ साइलेंस जो है उसको तोड़ सकती है, बट ये नहीं कर सकता कि यही ऑल्टरनेट है, ये नहीं कर सकता MainstreamMedia का। तो आप, आपको क्या लगता है what is the way forward, आगे का रास्ता क्या, दो सेंटेंस में, क्योंकि हम काफी लंबा चल चुके हैं।
नहीं, बिल्कुल, दो चीज़ें हैं मेरे ख्याल से। क्राउड फंडिंग एक ज़रिया हो सकता है, आ, मगर बावजूद इसके एक तो एक तो आपका जवाब, मगर उसके साथ आ, मैं जो निराशावादी चीज़ जोड़ना चाहूँगा वो ये है, क्योंकि मुझे मालूम है और आपको भी मालूम है कि किस तरह से मौजूदा सत्ता हर उस आवाज़ को दबा देना चाहती है जो इस एक वैकल्पिक आवाज़, और मैं इसे वैकल्पिक नहीं कहता हूँ, ये सही मायनों में आवाज़ है। मीडिया की यही भूमिका है जो Newsclick कर रही है या कुछ और प्लेटफॉर्म्स कर रहे हैं, और ये सब डिजिटल प्लेटफॉर्म्स है, Mainstream में न के बराबर एक आवाज़ है। तो एक कोशिश की जा रही है दबाने की, क्राउड फंडिंग में भी दिक्कत यह है कि आम इंसान तो दे सकता है मगर औद्योगिक घराने नहीं देना चाहते हैं। मैं आपको एक खबर यहां देना चाहता हूं कि आ, होता क्या है कि अगर कोई उर्मिलेश भाषा या अभिसार शर्मा जैसी आवाज़ों को अपने मंच पर जगह देती है तो किसी ना किसी तरीके से ओनर के अगर कोई बिजनेस इंटरेस्ट हैं उसको टारगेट किया जाता है, चाहे इनकम टैक्स नोटिसेस को लेकर हो, चाहे स्पॉन्सरशिप को लेकर हो, ये तमाम चीज़ों को लेकर टारगेट किया जाता है और बहुत ही फोकस तरीके से टारगेट किया जाता है।
हाँ, वो तो वो तो हम बात कर ही चुके और मत भूलिएगा ये Independent Media के ऊपर भी इस तरह के टारगेटिंग होगी, मान के चलना चाहिए।
प्रबीर, आपने बिल्कुल सही कहा कि जो ये प्लेटफॉर्म्स हैं जो हमारे हैं, ये MainstreamMedia का अल्टरनेटिव नहीं हो सकता। हम एक बेहतर अल्टरनेटिव जरूर पेश कर रहे हैं डिस्कोर्स में, लेकिन MainstreamMedia को बिल्कुल हम पलट करके और उसके स्थान ले लेंगे ऐसा नहीं संभव है, कम से कम मैं ऐसा नहीं मानता। पहली बात तो अपने एफर्ट्स को जारी रखते हुए MainstreamMedia को कैसे प्रभावित किया जाए, कैसे उसको बेहतर बनाया जाए, बहुत सारे और मुल्कों की तरह आ, कुछ भी एब्सोल्यूट नहीं है, लेकिन एक रिलेटिवली हम बेटर कैसे बनाएं, इसके लिए दो उपाय हो सकते हैं। जन आंदोलनों के दबाव में ही मीडिया लोकतांत्रिक होता है, पहली बात, तभी आपका वो इंक्लूसिव भी थोड़ा सा होने की कोशिश करता है। बहुत सारे दलित आदिवासी समाज के जो बच्चे मीडिया में आए वो सेवेंटीज एटीज़ के आंदोलनों के बाद आए हैं, ये मत भूलिए आप।
तो आपका तो आपका
तो इंक्लूसिव बनाना पड़ेगा मीडिया को, पहली बात। दूसरी बात कि मीडिया में जो सरकारी दबाव है, जो कॉरपोरेट प्रेशर है, उसको कम करने के लिए हम क्या और कर सकते हैं, इस पर गंभीरता से सोचा जाना चाहिए।
तो ए, एक आपने एक बहुत अच्छी बात कही, शायद इतनी ज़ोर से नहीं कहा जो मैं चाहता था, कि जन आंदोलन का प्रभाव मीडिया भी पड़ता है, क्योंकि अगर हम उस बात को कह रहे हैं Independent Media से, जन आंदोलन भी अगर सड़क पे होता है वही चीज़ें कहता है, ये तो और चीज़ें कहता है जो दैनंदिन जीवन से जुड़ा हुआ है, तब उसको MainstreamMedia को मीडियम उसको बाहर नहीं रख सकता, उसको भी जगह देना पड़ता है।
बिल्कुल। प्रेशर
फार्मर्स मार्च जैसे घटना उसकी उदाहरण है, इसके उदाहरण है।
फॉरवर्ड मार्च इसके पहले आप देख लो, उसके बाद में भी देख लो, अन्ना आंदोलन कोई बहुत अजीब तरह का आंदोलन था, बहुत
हाँ, अन्ना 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 आंदोलन को छोड़ दीजिए,
मेरे को रिजर्वेशन मेरे को रिजर्वेशंस हैं।
प्रायोजित था, लेकिन फिर भी असर पड़ा था,
हाँ, अन्ना अन्ना
मेरे रिजर्वेशंस हैं।
फिर भी पड़ा था।
आंदोलन को छोड़ दीजिए।
नहीं, रिजर्वेशन की बात नहीं, मैं भी आपसे ज्यादा रिजर्वेशन मेरे हैं, लेकिन मैं कह रहा हूं कि उसका भी दबाव पड़ा।
नहीं नहीं, ए, ए, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, नहीं नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि अन्ना आंदोलन एक अलग परिप्रेक्ष्य में हुआ था, आज के परिप्रेक्ष्य अलग है, इसको कैसे सुधारना है, इस अगर बहस को अगर आगे चलाना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से सिर्फ जन आंदोलन की सवाल नहीं, जो काम करते हैं मीडिया में उनका भी क्या रुख होना चाहिए, ये भी सवाल है।
परिप्रेक्ष्य, बिल्कुल बिल्कुल।
मुझे ये लगता है कि इस समय सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि जो पत्रकारों की जमात अभी पत्रकार बनी हुई है, उसको ज़िंदा रखना, उसके लिए प्लेटफॉर्म मुहैया कराना, सिर्फ एक Newsclick नहीं, तमाम अनगिनत Newsclick और उसकी रीच ज़मीन तक पहुंचना, ये शाम इंश्योर करने का एक प्लेटफॉर्म्स बनाना या नेटवर्क बनाना कि जो कुछ आ रहा है, जनता की जो सही आवाज़ आ रही है वो वापस जनता तक जाए, ताकि मीडिया पर, मीडिया की साख पर जो भरोसा उठ रहा है उसे ज़िंदा रखने का काम इस समय Independent Media को और जो जर्नलिस्ट अभी बचे हुए हैं, जिस भी मीडियम में हो, जिस भी लैंग्वेज में हो, उनको ज़िंदा रखना एक ये सबसे बड़ी जिम्मेदारी आज की तारीख में मुझे लगता है कि एक ये बहुत ज़रूरी है। और ये इंश्योर भी करना कि हम ये कैसे इंश्योर कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा जो जनता की आवाज़ें हैं, जो ग्राउंड में लोग हैं, जो झूठ का पाखंड पूरा रचा जा रहा है मीडिया की तरह, एक नैरेटिव बिल्डअप है। जनरली हम क्या करते हैं कि उसी नैरेटिव में कूद जाते हैं और फिर उसे काउंटर करने लग जाते हैं, ये होना चाहिए, लेकिन एक अल्टरनेटिव, वैकल्पिक, सही नैरेटिव बिल्डअप करना जब तक हम नहीं करेंगे तब तक वह चाहेंगे कि हम युद्ध पे बहस करें, तब तक वो चाहेंगे हम पुलवामा पे बहस करें, तब तक वो चाहेंगे हम हिंदू मुसलमान पे बहस करें। इसके बजाय जो नैरेटिव्स होने चाहिए भारत के, उसे हम मीडिया में सही ढंग से, मजबूती से, छोटी-छोटी रिपोर्ट्स के जरिए, आर्टिकल्स के जरिए, वीडियोस के जरिए, वॉइस रिपोर्ट्स के जरिए जितना हम बिल्डअप करेंगे, और इसका बहुत स्कोप है। मुझे इसमें पूरा, मैं बहुत सकारात्मक हूँ इसको लेकर कि जब हम एक अच्छा चीज़ पेश करते हैं वो पहुंचती है। ऐसा नहीं कि सारे दबाव के बाद हम पाँच साल बाद 2014 से 2019 तक का हमने दौर देखा है, हम जिंदा हैं और हम ज़्यादा बोल रहे हैं। जो पहले दो साल में खौफ का साया था उसे हमने तोड़ा है, और ये तोड़ा अकेले चार लोगों ने, पांच लोगों ने नहीं, जनता से जो पल्स आ रही है, जनता की जो आवाज़ें आ रही हैं, जनता के जो मार्च हो रहे हैं और यहाँ से जो आवाज़ें आ रही हैं, दोनों में गठबंधन हो रहा है। वो गठबंधन परिवर्तन का गठबंधन है, इसकी कोई फंडिंग नहीं हुई है, इसको कोई बड़े कॉरपोरेट हाउस ने फंड नहीं किया है। तो ये एक पॉजिटिव साइन है जिसे हमें जिंदा रखना और आगे ले जाना ज़रूरी है।
आगे ले। इसी बात पे हम ख़त्म करना चाहेंगे कि भविष्य सिर्फ अंधकार नहीं है, इसमें रोशनी भी है और संघर्ष जनता के बीच, मीडिया के अंदर जब तक नहीं होगी तो इस तरह की जहर जो मीडिया के अंदर फैल रही उसको हम रोक नहीं पाएंगे। इसी बात से आज की बात हम ख़त्म करना चाहेंगे। देखते रहिएगा Newsclick.